नमस्कार दोस्तों, आज के इस UPSC terminology सीरीज में हम एक नया शब्द सीखेंगे, Kodava Takke. Kodava Takke ये न्यूज में था, हो सकता है UPSC से एक MCQ बना दे। तो हमारा MCQ है, Kodava Takke का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ऑप्शन ए है भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र का विशिष्ट मोटा अनाज है ये कोई। दूसरा है द्रविड़ समूह की कोई लुप्तप्राय भाषा है। तीसरा है कर्नाटक में प्रचलित खिलौना शिल्प है। या चौथा विजयनगर साम्राज्य में उत्पन्न चित्रकला, विजयनगर साम्राज्य में उत्पन्न एक चित्रकला का रूप है। तो इन चारों में से आपको सेलेक्ट करना है Kodava Takke क्या है। हम इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि किस चीज़ के लिए न्यूज में था Kodava Takke. Kodava Takke यह द्रविड़ी समूह की एक लुप्तप्राय भाषा है। Kodava Takke द्रविड़ समूह की एक लुप्तप्राय भाषा है और इसे यूनेस्को द्वारा लुप्तप्राय घोषित किया गया है। ये याद रखना है, यह यूनेस्को द्वारा घोषित एक लुप्तप्राय भाषा है, द्रविड़ समूह की भाषा है। ये इतना कथन कथन हमारा जो है ये MCQ के लिए इम्पोर्टेंट है UPSC के हिसाब से। और इसकी कोई अपनी अलग से कोई लिपि नहीं है कि इसकी खुद की कोई लिपि हो, और ये लिखने के लिए कन्नड़ लिपि का यूज करते हैं। जैसे कन्नड़ भाषा की जो लिपि है उसका यूज करते हैं Kodava Takke भाषा के लोग। और 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में टोटल 1,66,187 लोग थे जो Kodava Takke भाषा बोलते थे। अभी Kodava Takke भाषा कहाँ पे बोली जाती है? यह दक्षिण कर्नाटक के कोडागू जिले में बोली जाती है। मतलब कोडागू जिले की मूल भाषा मानी जाती है। दक्षिण कर्नाटक के कोडागू जिले की मूल भाषा है Kodava Takke। और न्यूज में क्यों थी? क्योंकि एक कोडाउ कोडागू कवि हैं, एक कोडागू कवि हैं, यानी कि कोडागू जिले के एक कवि हैं BP Appanna, BP BP Appanna, BP Appanna, इनके द्वारा एक बुक लिखी गई है a place up a place apart. ये बुक का नाम है उनके a place apart, BP Appanna द्वारा लिखी गई बुक है। इसके कारण वे न्यूज में थी। और ये प्लेस अपार्ट क्या है? ये पोयम का ये पोयम का कविताओं का संग्रह है जो कि Kodava Takke भाषा में लिखा गया है। और ये 2022 या लास्ट 2022, दिसंबर 2022 में काफ़ी न्यूज में था। तो हो सकता है कि Kodava Takke के बारे में एक MCQ बना दे। तो हम अपने MCQ में आते हैं। तो क्या हमारा सही होगा? यह द्रविड़ समूह की एक लुप्तप्राय भाषा है। Kodava Takke द्रविड़ समूह की एक लुप्तप्राय भाषा है। ऐसे जरूर इसको याद रखिएगा, Kodava Takke भाषा है, कोई जनजाति नहीं है, ना कोई मोटा अनाज है, ना कोई खिलौना शिल्प है और ना ही चित्रकला। और ये आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं Kodava Takke का। यहाँ पे जितनी इन्फॉर्मेशन इंटरनेट में अपने को अवेलेबल हुई है तो हम इसको कर दिए हैं। द्रविड़ समूह की भाषा है, लुप्तप्राय भाषा है, लुप्तप्राय घोषित किया है यूनेस्को, यूनेस्को ने इसको लुप्तप्राय घोषित किया है। और दक्षिण कर्नाटक की मूल भाषा है। कोडागू कोडागू कवि हैं बीपी अप्पन्ना, जिनके द्वारा एक बुक लिखी गई अ प्लेस अपार्ट, जिसके कारण न्यूज में थी। तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।